नमस्कार। बीए सेकेंड ईयर का English literature का सेकंड पेपर आपका ऑब्जेक्टिव आएगा तो आज हम Oliver Twist पर कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस देखते हैं। पहला है when was Charles Dickens born Charles Dickens कब पैदा हुआ? तो Charles Dickens का एक मैंने यहाँ पर पूरा नाम भी लिख लिया है, चार्ल्स जॉन हफम डिकिंस, ये उसका पूरा नाम है। तो ऑप्शंस हैं 1710, 1712, 1812 और 1910। तो ये Charles Dickens का जो जन्म हुआ वो 1812 में हुआ, नोट कर लीजिएगा। Where was Charles Dickens born? Charles Dickens कहाँ पैदा हुआ था? Portsea, Newgate, Hyde Park या जैकब्स आइलैंड? तो इसका जवाब है पोर्टसी। Charles Dickens का जन्म पोर्टसी में हुआ था। थर्ड क्वेश्चन है how old was Charles Dickens when he had to work as a child labourer? यानी Charles Dickens कितने वर्ष का था जब उसको एक बाल मजदूर के रूप में काम करना पड़ा था? देखिए, Charles Dickens का जो खुद की लाइफ रही है वो बड़ी पिटिएबल लाइफ रही है, बड़ी मिजरेबल लाइफ रही है, और इसीलिए उसके जो नॉवेल्स होते हैं उनमें एक हीरो अक्सर एक बच्चा होता है जो बहुत सफ़र करता है, जैसे आप Oliver Twist में देखते हैं। तो अब Charles Dickens को खुद एक चाइल्ड लेबर के रूप में कार्य करना पड़ा था और वो करना पड़ा था उसको 12 साल की उम्र में। तो ये इसका जो जवाब है वो बी है। When did he begin his career as lawyer's clerk? तो उसने लॉयर के क्लर्क के रूप में अपना कैरियर कब शुरू किया? तो बहुत सारे कैरियर ट्राई किए थे Charles Dickens ने, तो उसमें एक लॉयर क्लर्क के रूप में भी उसने काम किया था और वो उसने किया था। ऑप्शन है 1827, 1820, 1825 और 1823। तो इसमें जो ऑप्शन 1827 है ये सही है। ये सब आप नोट कर लीजिएगा। When did he become a journalist? तो वो एक पत्रकार कब बना? 1820 में, 1822 में, 1828 में या 1832 में? तो Charles Dickens एक पत्रकार बना 1832 में। देखिए, कभी-कभी आप लोग वाइवा में भी जैसे पूछ लिया जाता है और बोलते वक्त भी कभी-कभी गड़बड़ हो जाती है कि हम मतलब students को मैंने देखा है कभी-कभी हमारे मुंह से भी गलती से निकल जाता है कि Charles Dickens ने Oliver Twist लिखा है या Oliver Twist में Charles Dickens लिखा है। तो कभी Charles Dickens की जगह हमारे मुंह से Oliver Twist निकल जाता है और Oliver Twist की जगह Charles Dickens निकल जाता है। तो थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लीजिए, अपनी जुबान को साफ कर लीजिए कि Charles Dickens ने Oliver Twist लिखा है। Oliver Twist novel का नाम है और Charles Dickens ऑथर का नाम है।
फिर है next question when did he publish Oliver Twist तो उसने Oliver Twist जो नॉवल है, उपन्यास है, वो कब पब्लिश किया? ऑप्शंस हैं अठारह सौ सैंतीस अड़तीस में, अठारह सौ तीस इकतीस में, अठारह सौ पैंतीस छत्तीस में या फिर सॉरी उन्नीस सौ पैंतीस छत्तीस में या फिर उन्नीस सौ तैंतीस पैंतीस में। तो Oliver Twist जो पब्लिश हुआ वो अठारह सौ सैंतीस अड़तीस के बीच में पब्लिश हुआ। तो जो सही जवाब है वो है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है which was Dickens first published book तो डिकिंस की पहली पब्लिश्ड बुक कौन सी थी? देखिए ये जो क्वेश्चन में चलिए इसके वो ऑप्शंस देखते हैं। David Copperfield Hard Times Pickwick Papers या फिर Oliver Twist तो जो पिकविक पेपर्स है वो एक सीरियल के रूप में पब्लिश हुआ था, एक सीरीज़ के रूप में। तो वैसे तो यही पहला पब्लिश्ड वर्क है उसका तो इसी पर आपको निशान लगाना है, लेकिन कुछ किताबों में Oliver Twist दिया हुआ है, क्योंकि पिकविक पेपर्स के बाद Oliver Twist पब्लिश हुआ था। लेकिन ये क्योंकि सीरीज़ के रूप में पब्लिश हुआ था और Oliver Twist बुक के रूप में पब्लिश हुआ था, इसलिए कुछ लोग Oliver Twist को मानते हैं उसका पहला पब्लिश्ड वर्क। लेकिन भले ही सीरीज़ के रूप में पब्लिश हुआ, लेकिन पिकविक पेपर्स ही उसका पहला वर्क है, तो आप यही मार्क कीजिएगा। मेरे अनुसार तो पिकविक पेपर्स ही होना चाहिए। When did Charles Dickens die Charles Dickens की मृत्यु कब हुई? 1850, 1870, 1860 या 1880 तो 1870 में Charles Dickens की मृत्यु हुई। Who was Mister Bumble तो मिस्टर बम्बल कौन है? ये Oliver Twist नॉवल जब आप पढ़ते हैं तो उसमें एक कैरेक्टर है मिस्टर बम्बल तो वो कौन है? एक a clerk a beadle a priest और कॉफिन मेकर तो मिस्टर बम्बल एक बीडल है। बीडल कौन होता है? एक चर्च ऑफिसर होता है। तो आपको ये याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है मिस्टर बम्बल। तो उनको, उनका जो पद है, जिस वो है एक बीडल का, और जिसको कि चर्च ऑफिसर कहा जाता है। फिर है tenth question, who was superintendent of the baby farm where Oliver was kept unto nine तो वो सुपरिंटेंडेंट कौन था उस फार्म का, बेबी फार्म का, जहाँ ओलिवर को नौ साल की उम्र तक रखा गया? Mrs Bumble, Mrs Corney, Mrs Mann या फिर एग्नीज फ्लेमिंग? तो इसका जवाब है मिसेस मान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what trade was dedicated what trade was decided for Oliver to be trained at the work house तो वर्क हाउस में कौन सा ट्रेड डिसाइड किया गया ओलिवर के लिए? Chimney sweeping coffin making pick pocketing या फिर पिकिंग ऑफ़ ओकम तो जो ओलिवर के लिए ओलिवर को ट्रेन किया गया, प्रशिक्षित किया गया, वो पिकिंग ऑफ़ ओकम यानी रस्सी बटने का जो काम है, उसमें उसको ट्रेन किया गया। तो ये पिकिंग ऑफ़ ओकम आपको नोट करना है। फिर है ओलिवर आस्क फॉर मोर मतलब ये फॉर मोर फ़ूड और यहाँ पे आना चाहिए कि ओलिवर ने ज़्यादा भोजन मांगा, जितना भोजन मिलता था उससे ज़्यादा भोजन मांगा, क्यों मांगा? He fears the tall boy would eat him he fears he would die of hunger he likes that food very much या फिर he wants to trouble authorities तो ओलिवर के आ, साथ में एक लड़का था बड़ा लंबा सा लड़का और उसने ओलिवर को धमकी दी थी कि अगर मुझे और भोजन नहीं मिला क्योंकि भोजन वहाँ पर बहुत कम दिया जाता था तो उसने कहा कि मैं तुम्हें खा जाऊँगा अगर मुझे भोजन नहीं मिला। तो ओलिवर ने डर के मारे अथॉरिटीज़ से ज़्यादा भोजन की मांग की और इसके लिए फिर उसे पनिशमेंट भी मिला। तो ये जो इसका आंसर है वो ए है he fears the tall boy would eat him फिर है who is Mister Gamefield Mister Gamefield कौन है? A coffin maker a chimney sweeper a lawyer Oliver's step father तो मिस्टर गेमफील्ड एक चिमनी स्वीपर हैं तो आंसर हमारा होगा बी नेक्स्ट क्वेश्चन है who is Mister Sowerberry Mister Sowerberry कौन है? A chimney sweeper a beadle a coffin maker या अ लॉयर तो मिस्टर सोअरबेरी एक कॉफिन मेकर हैं, ताबूत बनाने का काम है उनका तो आंसर हमारा हुआ सी। फिर है who is Mrs Sowerberry's maid servant तो मिसेस सोअरबेरी की मेड सर्वेंट कौन है? एग्नीज, शार्लट कॉर्नी या फिर नैन्सी। तो मिसेस सोअरबेरी की मेड सर्वेंट का नाम है शार्लट, और शार्लट जो कैरेक्टर है, शार्लट नाम का एक कैरेक्टर प्राइड एंड प्रेजुडिस में भी था, आपको याद होगा। वो भी आपको याद रखना है और कंफ्यूज बिल्कुल नहीं करना है। इससे पहले मैंने वीडियो बनाया था प्राइड एंड प्रेजुडिस पे तो उसमें शार्लट का नाम आया था, आपको याद होगा कि शार्लट जो थी वो एलिजाबेथ बेनेट की सहेली थी और मिस्टर कॉलिंस की पत्नी थी। मिस्टर कॉलिंस ने पहले एलिजाबेथ बेनेट को प्रपोज किया था और एलिजाबेथ बेनेट ने शादी करने से इनकार कर दिया तो मिस्टर कॉलिंस ने शार्लट को प्रपोज किया जो कि एलिजाबेथ बेनेट की क्लोज फ्रेंड है और उसने फिर वो प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया <clears throat> और मिस्टर कॉलिंस से शादी कर ली। तो वो कैरेक्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ आपको याद रखना है। पेपर एक ही है आपका, इसी पेपर में मतलब सेकंड पेपर में ही, फिक्शन वाले पेपर में ही दो कैरेक्टर आपको, दोनों का नाम शार्लट है, लेकिन याद रखना है दोनों का डिफरेंस। तो जो ये जो शार्लट है मिसेस सोवरबेरी की मेड सर्वेंट है और वो शार्लट एलिजाबेथ बेनेट की फ्रेंड है। दोनों का डिफरेंस आपको याद रखना है। फिर है who is the stranger boy at Mister Sowerberry who awakens Oliver. तो वो स्ट्रेंजर लड़का कौन है, अजनबी लड़का जो कि मिस्टर सोवरबेरी के यहाँ ओलिवर को जगाता है। वो चार्ली बेट्स है, साइक्स है, नोआ क्लेपोल है या फिर द आर्टफुल डोजर है। तो वो जो लड़का है वो नोआ क्लेपोल है। आंसर होगा हमारा C. Next question, where does Mister Sowerberry employ Oliver as mute. तो मिस्टर सोवरबेरी ओलिवर को म्यूट, म्यूट मतलब जो गूँगा, मतलब कुछ बोलता नहीं है, शांत रहता है, वो म्यूट कहलाता है, न बोलने वाला कैरेक्टर। तो एक म्यूट के रूप में कहाँ उसको एम्प्लॉय करते हैं, कहाँ उसको काम पे लगाते हैं? To sweep chimney, to attend funeral, to pick pocket या फिर टू मेक कॉफिन। तो देखिए ऐसे जो कैरेक्टर्स की ज़रूरत होती है वो कहाँ होती है? फ्यूनरल में ज़रूरत होती है, जहाँ पर कि किसी की शव यात्रा हो रही हो। तो आपने फिल्म रुदाली देखी होगी, तो जहाँ किसी के लिए रोने वाले लोग नहीं होते तो किराए पर रोने वाले लोग लाए जाते हैं, औरतें अक्सर लाई जाती हैं, वो रुदाली कहते हैं उनको। तो इसी तरीके के कैरेक्टर्स वहाँ यूरोप में भी होते हैं। तो जहाँ किसी के फ्यूनरल में लोग नहीं होते, उदासी से भरे हुए चेहरे वाले लोग चाहिए फ्यूनरल में, तो किसी व्यक्ति के में नहीं है तो किराए पर ऐसे लोग लाए जाते हैं पैसे देकर। तो यहाँ ओलिवर को एक म्यूट के रूप में काम पर लगाया जाता है टू अटेंड फ्यूनरल। तो जो हमारा जवाब होगा वो होगा बी। फिर है why does Oliver beat Noah Claypole. Oliver Noah Claypole को क्यों पीटता है? Noah eats his food, Noah steals his money, Noah abuses Oliver's mother, Noah kisses Oliver's beloved. तो ओलिवर नोआ क्लेपोल को पीटता है क्योंकि उसने ओलिवर को माँ की गाली दी थी। ये माँ की गाली सब जगह होती है, हमारे इंडिया में भी होती है और बाकी जगहों पर भी होती है। तो ये बहुत ज़्यादा बुरी लगती है लोगों को, जो किसी को कोई गाली देता है तो फिर इसी बात पर लड़ाई हो जाती है। तो यहाँ भी यही हुआ कि नोआ ने ओलिवर को माँ की गाली दी थी, तो जवाब हमारा हुआ सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है who orders to keep Oliver hungry. Oliver को भूखा रखने का आदेश कौन देता है? Mister Bumble, Mister Sowerberry, Mister Brownlow या फिर मॉन्क्स। तो ओलिवर को भूखा रखने का आदेश मिस्टर बम्बल देते हैं, तो जवाब हुआ हमारा ए। नेक्स्ट है when Oliver has decided to go to London who bids him good bye. जब ओलिवर डिसाइड करता है लंदन जाने के लिए तो उसको अलविदा कौन कहता है? Mister Bumble, Dick, Mister Sowerberry या फिर नोआ। तो डिक जो लड़का है वो ओलिवर को गुड बाय कहता है।
तो यहाँ जो हमारा जवाब होगा वो होगा बी। किसी भी नॉवल में आपको कैरेक्टर्स को जानना बहुत ज़रूरी है। मैं अभी कोशिश करूँगी कि एक अलग से वीडियो केवल कैरेक्टर्स पे बनाऊँ, क्योंकि Oliver Twist में किसी भी नॉवल में कैरेक्टर्स तो बहुत सारे होते हैं और अक्सर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस जो आ जाते हैं वो कैरेक्टर्स पर बेस्ड आ जाते हैं। तो सारे कैरेक्टर्स को ज़रूर जान लीजिए। मैं इसके बाद एक वीडियो अपलोड करूँगी कैरेक्टर्स पर। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which town does Oliver meet Jack Dawkins? तो जैक डॉकिंस से ओलिवर की मुलाकात किस शहर या कस्बे में होती है? लंदन में होती है, जैकब्स आइलैंड में होती है, बार्नेट में होती है या फिर चेस्टर में होती है? तो देखिए ओलिवर जो मिलता है जैक डॉकिंस से वो बार्नेट में मिलता है लंदन से पहले। तो यहाँ जो जवाब होगा वो बार्नेट होगा। बार्नेट एक टाउन है तो वहाँ पर मुलाकात होती है। फिर है whose name is the Artful Dodger. तो आर्टफुल डोजर किसका नाम है? चार्ली बेट्स, साइक्स, फेगिन या फिर जैक डॉकिंस। तो जो ये जो जैक डॉकिंस है जो उसको बार्नेट में मिला था ओलिवर को, उसी का नाम the artful dozer भी है। फिर है next question, among Fagin's trained male pupils, यानी फेगिन के जो ट्रेन माने प्रशिक्षित मेल, यानी मेल प्यूपल्स जो पुरुष शिष्य हैं, लड़के हैं, वन is the dozer. तो एक तो वो डोजर है <clears throat> Jack Dawkins जिसका नाम आर्टफुल डोजर है, एंड द अदर, और दूसरा कौन है? Charlie Bates, Nancy, Noah Claypole या ओलिवर। तो जो दूसरा है वो है चार्ली बेट्स। फिर है next question, who are the girls trained by Fagin. वो लड़कियां कौन हैं जिनको कि प्रशिक्षण दिया गया है फेगिन के द्वारा? तो Rose and Nancy, Agnes and Rose, Bates and Nancy या फिर शार्लट एंड नोआ। तो आप ने अगर पढ़ा है इस स्टोरी को तो आपको मालूम होगा वो दो जो लड़कियां थीं वो बेट्सी और नैन्सी थीं। यहाँ पर ये जो स्पेलिंग है बेट्स कर दिया है, ये बेट्सी होगी, जो मैंने ऊपर लिख दिया है आपके लिए, ये स्पेलिंग है बेट्सी है और नैन्सी, दो कैरेक्टर्स हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है why does Fagin award one shilling to Oliver. तो फेगिन पुरस्कार के रूप में एक शिलिंग ओलिवर को क्यों देता है? Oliver does not steal his things, Oliver does not ask for more, Oliver picks a handkerchief nicely out of Fagin's pocket, Monks has asked him to do so. तो इसका जवाब है सी, ओलिवर फेगिन की पॉकेट से बड़ी अच्छे तरीके से हैंडकरचीफ यानी रुमाल निकाल लेता है। तो ये उसकी ट्रेनिंग का पार्ट था, जेब काटना सिखाया जाता है बच्चों को अपने अपने यहाँ भी फ़िल्मों में अक्सर देखा होगा, रियल लाइफ में तो खैर कहाँ आप देख सकते हैं कि बच्चों को अगवा कर लेते हैं और फिर उनको जेब काटने की, चोरी करने की ये सब ट्रेनिंग दी जाती हैं, जो कि यहाँ Oliver Twist में भी दिखाया गया है। ऐसा सभी देशों में होता है। तो ये उसको ट्रेनिंग दी जा रही थी हैंडकरचीफ चुराने की, तो वो अच्छे तरीके से जब चुरा लेता है तो मिस्टर फेगिन उसको रिवॉर्ड देते हैं, उसको इनाम देते हैं। Next question, who picks the old gentleman's pocket? तो जो बूढ़े महानुभाव की जेब कौन काटता है? तो जब आप पढ़ेंगे इसको Oliver Twist को, तो उसमें एक घटना है जहाँ एक महानुभाव हैं ओल्ड जेंटलमैन, उनकी जेब काटी जाती है। तो उस जेब को कौन काटता है? The Artful Dodger, Charley Bates, Oliver या फिर नैन्सी। तो उन महानुभाव की जेब काटता है आर्टफुल डोजर, यानी उसका नाम पहले आ चुका है, जैक डॉकिंस नाम है, उसको आर्टफुल डोजर बोलते हैं। तो वो जेब काटता है, लेकिन पकड़ा बेचारा Oliver Twist जाता है। तो जेब उसने नहीं काटी थी, लेकिन वो पकड़ा जाता है। तो यहाँ जो जवाब होगा the artful dozer होगा। फिर है who is Mister Fang? Mister Fang कौन है? A lawyer, a police magistrate, Mister Brownlow's friend या फिर अ डॉक्टर। तो मिस्टर फेंग एक पुलिस मजिस्ट्रेट हैं, तो जवाब हमारा हुआ बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the old gentleman whose pocket was picked by the Dodger? तो वो बूढ़े महाशय कौन थे जिनकी जेब काटी गई थी डोजर के द्वारा? तो अभी बात आई थी ना, डोजर ने जेब काटी थी और Oliver Twist पकड़ा गया था, तो वो जेब किसकी काटी थी? मिस्टर फेंग की, मिस्टर, यहाँ पर कुछ मिसप्रिंट है, मिस्टर ग्रिमविग की या फिर मिस्टर ब्राउनलो की। तो जो जेब काटी थी वो मिस्टर ब्राउनलो की काटी थी। तो हमारा जो जवाब है वो है डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the old lady at Mister Brownlow who takes care of Oliver? तो वो बूढ़ी महिला कौन है मिस्टर ब्राउनलो के यहाँ जो कि ओलिवर की देखभाल करती हैं? Mrs Bedwin, Mrs Maylie, Rose Maylie या फिर नैन्सी। तो वो मिसेस बेडविन है। तो हमारा जवाब हुआ A. Next question, whose portrait attracts Oliver's attention at Mister Brownlow? तो मिस्टर ब्राउनलो के यहाँ किसका जो पोर्ट्रेट है वो ओलिवर का ध्यान आकर्षित करता है? नैन्सीज, एग्नीस फ्लेमिंग्स, रोज मेलीज या फिर जीसस क्राइस्ट। तो ये जो पोर्ट्रेट है वो एग्नीस फ्लेमिंग का है। नेक्स्ट है how old is Sikes? Sikes कितने साल का है? पैंतीस, तीस, बत्तीस या फिर अड़तीस। तो साइक्स पैंतीस साल का है। फिर है who has a dirty dog with him? तो किसके पास एक गंदा सा कुत्ता है? फेगिन के पास है, मिस्टर ब्राउनलो के पास है, साइक्स के पास है या मिस्टर बम्बल के पास है? तो ये जो कुत्ता है वो साइक्स के पास है, जवाब सी।
Thirty three question who goes to the police officer to know about Oliver Oliver के बारे में जानने के लिए पुलिस ऑफिसर के पास कौन जाता है? बेट्स साइक्स नैन्सी या फिर फेगिन तो पुलिस ऑफिसर के पास जाता है, जाती है नैन्सी। तो जवाब हुआ हमारा C. Next question what does Nancy pretend at the police office अच्छा। आ, तो नैन्सी क्या प्रिटेंड करती है क्या दिखाती है? आ, पुलिस ऑफिसर को या फिर पुलिस स्टेशन यहाँ पर होना चाहिए क्वेश्चन में। तो क्या दिखाती है वो? Oliver is her younger brother Oliver is her nephew Oliver is her friend she is Mister Brownlow's daughter. तो नैन्सी वहाँ पर ये दिखाती है कि जो ओलिवर है वो उसका यंगर ब्रदर है तो जो हमारा जवाब होगा वो होगा A. Where does Mister Brownlow call Oliver? तो मिस्टर ब्राउनलो ओलिवर को कहाँ बुलाते हैं? ऑप्शंस हैं drawing room, garden, study room, the book stall. तो ब्राउनलो ओलिवर को अपने स्टडी रूम में बुलाते हैं तो वो उसको कुछ किताब देते हैं और पैसे देते हैं कि इन किताबों को लौटा के आओ और ये वहाँ पेमेंट करके आओ और इतनी चेंज वापस लेके आओ पैसे। तो लेकिन वो नहीं आ पाता क्योंकि उसको पकड़ लिया जाता है रास्ते में ही। तो यहाँ मिस्टर ब्राउनलो उसको स्टडी रूम में बुलाते हैं, हमारा जवाब होगा सी। फिर है what does Oliver wish to be? Oliver क्या बनना चाहता है? A pickpocket, a book seller, a journalist या फिर अ लॉयर। तो ओलिवर एक बुक सेलर बनना चाहता है, जवाब हुआ B. Who is Mister Grimwig? तो मिस्टर ग्रिमविग कौन है? A doctor, a police magistrate, Mrs Maylie's cook, Mister Brownlow's friend. तो जो मिस्टर ग्रिमविग हैं वो मिस्टर ब्राउनलो के फ्रेंड हैं। Next question, who is the other boy? मतलब दूसरा लड़का कौन है at Mrs Mann who behaves madly like Oliver, जो कि ओलिवर की तरह ही व्यवहार करता है, पागलपन से भरा हुआ। तो साइक्स है, डिक है, डोजर है या फिर मॉन्क्स है। तो जो दूसरा लड़का है वो डिक है, जवाब हुआ B. Next question, during the night of burglary when Sikes brings Oliver over a bridge. तो एक बर्गलरी का सीन है इस नॉवल में। बर्गलरी मतलब कि सेंध मारी, किसी के घर में घुस जाना और चोरी कर लेना, तो वो बर्गलरी कहलाता है।
ये तो उसमें क्या है? ऑप्शंस हैं Oliver is over pleased to see it Oliver sees Rose Maylie and Mr Brownlow Oliver fears that he is brought there to be murdered Monks give gives him a warning तो इसमें Oliver fears that he is brought there to be murdered ये वाला ऑप्शन सी सही है, उसको लगता है कि इसको मारने के लिए लाए हैं। नेक्स्ट uh, क्वेश्चन है during the night of burglary Sikes and Oliver are greeted in a solitary house by Barney and तो जो सेंधमारी की रात होती है uh, जो चोरी की रात होती है उसको रात को साइक्स और ओलिवर को ग्रीट किया जाता है एक सॉलिटरी हाउस एक एकांत घर में किसके द्वारा? बार्नी और टोबी क्रैकेट फेगिन नोआ क्लेपोल या फिर नैन्सी। तो बार्नी के साथ टोबी क्रैकेट के द्वारा। नेक्स्ट है during the burglary who climbs the wall easily तो सेंधमारी के दौरान दीवार पर आसानी से कौन चढ़ जाता है? ओलिवर टोबी क्रैकेट साइक्स या फिर डोजर तो इसका जवाब है टोबी क्रैकेट नेक्स्ट क्वेश्चन है who breaks a window in the house for burglary तो खिड़की कौन तोड़ता है मकान में चोरी या सेंधमारी के लिए? टोबी क्रैकेट तोड़ता है, ओलिवर, साइक्स या फिर फेगिन। तो जो खिड़की तोड़ी जाती है वो साइक्स के द्वारा तोड़ी जाती है। जवाब हुआ हमारा सी। फिर है who is sent किसको भेजा जाता है इनसाइड the house घर के भीतर for burglary through a window. T H R O U G H होना चाहिए, T H R O W गलत छपा हुआ है। तो खिड़की में से होकर किसको भेजा जाता है सेंधमारी के लिए? ओलिवर, साइक्स, टोबी क्रैकेट या फिर नन। तो यहाँ ओलिवर को भेजा जाता है चोरी करने के लिए अंदर। फिर है whom does Mr Bumble kiss hard and take in arms तो मिस्टर बम्बल किसको ज़ोर से किस करते हैं और अपनी बाहों में लेते हैं? Mrs Mann, Mrs Maylie, Mrs Bedwin या फिर मिसेस कॉर्नी। तो इसका जवाब है मिसेस कॉर्नी। फिर है whose death disturbs Mr Bumble's merry making with Mrs Corney तो किसकी मृत्यु डिस्टर्ब कर देती है मिस्टर बम्बल जो मज़े ले रहे थे मिसेस कॉर्नी के साथ? Agnes old Sally Mrs Mann या फिर मिसेस बम्बल। तो इसका जवाब है ओल्ड सैली। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the matron of the work house तो वर्क हाउस की मैट्रन कौन है? Mrs Corney Mrs Bedwin Mrs Maylie या फिर शार्लोट। तो वर्क हाउस की जो मैट्रन है वो हैं कॉर्नी। मैट्रन वो होती हैं जो देखभाल करती हैं, जैसे आप अगर हॉस्टल में रहते हैं, गर्ल्स हॉस्टल में तो वहाँ पर एक मैट्रन का पद होता है, एक वार्डन होता है मतलब गर्ल्स हॉस्टल में होती है, वार्डन होती है, एक मैट्रन होती है। तो इसमें वर्क हाउस की जो मैट्रन है वो मिसेस कॉर्नी है। फिर है who dances round Mrs Corney's table तो मिसेस कॉर्नी के टेबल के चारों ओर कौन डांस करता है? Mister Brownlow, Noah, Mister Bumble या फिर डिक? तो इसका जवाब मिस्टर बम्बल है। Who wishes that Oliver's death is better than life among criminals like Fagin तो कौन ये चाहता है कि ओलिवर की मृत्यु बेहतर है, उसकी जो लाइफ है क्रिमिनल्स के बीच, उससे उसकी मृत्यु बेहतर है, नैन्सी, रोज, ब्राउनलो या फिर मिसेस बाइडविन तो इसका जवाब है नैन्सी। फिर how old is Rose Maylie Rose Maylie की उम्र क्या है? नाइनटीन, सेवनटीन, फिफ्टीन या फिर सिक्सटीन? तो रोज़ मेली की जो उम्र है वो है सत्रह साल, सेवनटीन ईयर्स। जवाब है बी। फिर है at Mrs Maylie who treats Oliver. Mrs Maylie के यहाँ ओलिवर का इलाज कौन करता है? Doctor Losberne, doctor Brownlow, doctor Fang या फिर डॉक्टर लीफर्ड। तो ओलिवर का इलाज डॉक्टर लॉसबर्न करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Oliver is released on bail. Oliver को रिलीज़ किया जाता है बेल पर, जमानत पर, और किसकी जमानत पर? Of Mrs Maylie and Mrs Maylie और कि, कौन किसी जमानत पर? Mister Brownlow, Mister Grimwig, Mister Losberne या फिर मिस्टर जाइल्स। तो मिस्टर बेली मेली और उसके साथ डॉक्टर लॉसबर्न की जमानत पर ओलिवर को बेल दी जाती है, जमानत दी जाती है। नेक्स्ट है Mrs Maylie gives two letters to Oliver. Mrs Maylie दो खत देती है ओलिवर को, one for Mister Losberne the doctor and the other for, तो पहला जो खत है वो मिस्टर लॉसबर्न के लिए है, डॉक्टर साहब के लिए, और दूसरा खत किसके लिए है? Harry Maylie, Mister Brownlow, Agnes या फिर नैन्सी। तो दूसरा जो खत है वो हैरी मेली के लिए है। फिर है whom does Nancy meet secretly. तो नैन्सी चुपचाप किससे मिलती है? साइक्स से, ओलिवर से, रोजमेली से या फिर मिस्टर ब्राउनलो से। तो जवाब है Rose Maylie. Whom does Mister Brownlow wish to entrap first. तो मिस्टर ब्राउनलो पहले किसको फंसाने की कोशिश करते हैं? फेगिन, मॉन्क्स, साइक्स या फिर नैन्सी। तो जवाब है Monks. In which inn Noah Claypole and Charlotte take supper. तो कौन सी सराय में नोआ क्लेपोल और शार्लट रात का भोजन करते हैं? तो ये नाम अक्सर आ जाते हैं, इस नाम को याद रखना, जेकब आइलैंड, न्यूगेट, मॉन्क्स या थ्री क्रिपल्स। तो ये जो इनका नाम था वो थ्री क्रिपल्स था। काफ़ी इम्पोर्टेंट है ये क्वेश्चन, इसका इनका नाम याद रखिएगा।
फिर है who entraps Noah and Charlotte in the inn Three Cripples तो जो इन है, सराय है थ्री क्रिपल्स उसमें कौन एंट्रैप करता है मतलब कि जाल में फंसाता है नोआ और शार्लट को? तो बिल साइक्स है, मिस्टर फेगिन, ओलिवर या फिर ब्राउनलो तो यहाँ जो जवाब है वो मिस्टर फेगिन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है who assumes the name of Mr and Mrs Morris Bolter तो मिस्टर एंड मिसेस बोल्टर का नाम कौन एज्यूम करता है? एज्यूम माने अपना लेना, झूठा अपना लेना। तो ये यहाँ जो जवाब आएगा वो नोआ और शार्लट हैं। ये दोनों इस नाम से जा मतलब अपने आप को शो करते हैं कि हम Mr and Mrs Morris Bolter हैं। तो जवाब होगा इसका नोआ एंड शार्लट। फिर है who sells Agnes locket and ring to Monks तो एग्नीज का जो लॉकेट था और रिंग थी, उसको कौन बेचता है मंक को? Mrs Bumble, old Sally, Fagin या फिर साइक्स? तो इसका जवाब होगा old Sally. Who is the navy officer Fleming's younger daughter? तो जो नेवी ऑफिसर फ्लेमिंग हैं, उनकी छोटी बेटी कौन है? एग्नीज, नैन्सी, शार्लट या फिर रोज़ मेली? तो उनकी छोटी बेटी का नाम है Rose Maylie. Whom does Nancy promise to meet at midnight near the London Bridge? तो नैन्सी किससे मिलने का वादा करती है आधी रात को लंदन ब्रिज के पास? रोज़मेली, ओलिवर, साइक्स या फिर मिसेस मेली? तो जवाब होगा रोज़मेली। नेक्स्ट है in fact Rose Maylie is Oliver's वास्तव में रोज़ मेली ओलिवर की कौन है? सिस्टर है, फ्रेंड है, आंट है या बिलवेड है? तो जो रोज़ मेली है वो ओलिवर की आंट है। आंट मतलब कि यहाँ पर मौसी है, वो उसकी माँ की छोटी बहन है, तो रोज़ मेली उसकी आंट है। इसको आप याद रख लीजिएगा। Whom does Rose disclose the information given by Nancy regarding Oliver's parentage? तो आ, किसके सामने रोज़ डिस्क्लोज करती है, रहस्योद्घाटन करती है, बताती है the information खबर गिवन बाय नैन्सी, जो नैन्सी के द्वारा दी जाती है रिगार्डिंग ओलिवर्स पेरेंटेज, ओलिवर के माँ बाप के संबंध में। तो mister Brownlow, Harry, mister Losberne या फिर मिस्टर जाइल्स? तो इसका जवाब होगा मिस्टर ब्राउनलो। नेक्स्ट है who keeps a close watch on Nancy during her secret visit to meet Rose at London Bridge? तो कौन नज़र रखता है नैन्सी पर जब वो चुपचाप मिलती है रोज़ से लंदन ब्रिज पर? फेगिन, साइक्स, नोआ क्लेपोल या फिर ओलिवर? तो इसका जवाब है नोआ क्लेपोल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है who appoints Noah to spy Nancy's activities तो ये नोआ को नज़र रखने के लिए स्पाई माने नज़र रखना या फिर जासूसी करना तो उसके लिए नैन्सी की एक्टिविटीज़ पर नज़र रखने के लिए कौन अपॉइंट करता है? साइक्स, फेगिन, रोज़ या फिर ब्राउनलो? तो उसको अपॉइंट करता है Fagin. Who murders Nancy? Nancy की हत्या कौन करता है? साइक्स, फेगिन, डोजर या फिर नोआ? तो नैन्सी का मर्डर साइक्स करता है, याद रखिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है where is Jacob's Island? Jacob's Island कहाँ है? On the east of the river Thames, on the west of the river Thames, on the south of the river Thames या फिर on the north of the river Thames. तो जेकब्स आइलैंड जो है वो on the south of the river Thames है, रिवर यानी टेम्स नदी के दक्षिण में, तो जवाब हुआ सी। फिर है who was Oliver's father? Oliver का पिता कौन था? Edwin Leeford, Edward Leeford, mister Brownlow या फिर मिस्टर बम्बल। तो ओलिवर के जो पिता थे वो एडविन लीफर्ड थे। तो ये आपको माँ का या, पिता का नाम याद रखना है, Edwin Leeford. Who is Monk's real name? What is Monk's real name? Monk का वास्तविक नाम क्या है? Edwin Leeford, Jack Dawkins, Edward Leeford या फिर आर्नोल्ड लीफर्ड। तो उसका जो असली नाम है वो एडवर्ड लीफर्ड है। ये ओलिवर का सौतेला भाई है। Who dies by losing balance and falling from thirty five feet height? तो कौन मर जाता है जब उसका बैलेंस बिगड़ जाता है और 35 फीट की ऊंचाई से वो गिर जाता है? साइक्स, फेगिन, डोजर या फिर बेट्स। तो ये है साइक्स। फिर है who is condemned to be hanged by the neck till he is dead? तो किसको सजा मिलती है कि उसको फांसी पर लटकाया जाए जब तक कि वो मर ना जाए? साइक्स, डोजर, फेगिन या फिर बेट्स। तो ये सजा फेगिन को मिलती है। तो ये थे कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। कोशिश करती हूँ कि एक वीडियो और बनाऊँ Oliver Twist पर जिसमें कि सारे कैरेक्टर्स के नाम हों। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।